दोस्तों, आपने देखा होगा कि अक्सर घर के लोग साग सब्जियों और फलों का उपयोग करते समय उनके छिलकों को बेकार समझकर फेंक देते हैं। ऐसा लगभग सभी करते हैं, उन्हीं में से शायद आप भी होंगे। लेकिन ये छिलके बेकार नहीं होते, शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। आप इन छिलकों का इस्तेमाल करके हजारों रुपए बचा सकते हो। इन छिलकों में कई चमत्कारिक गुण छिपे होते हैं। चेहरे को सुंदर बनाने के साथ साथ शरीर के कई रोगों को भी दूर किया जा सकता है। यकीन मानिए, आप इन छिलकों के फायदों के बारे में जानोगे तो दोबारा फेंकने की गलती कभी नहीं करोगे। तो मैं आपको कम समय लेते हुए डायरेक्ट फायदे बताता हूं और फटाफट बताता हूं। नींबू का जो छिलका होता है उसे दांतों पर मलने से दांत चमकदार बनता है और मसूड़े भी मजबूत होते हैं। नींबू का छिलका जूते पर रगड़ें व कुछ देर के लिए धूप में रख दें, फिर जूतों पर सूती कपड़े से साफ कर लें, जूतों में चमक आ जाएगी। दोस्तों, नींबू व संतरे के छिलकों को सुखाकर बारीक चूर्ण बनाकर दांत पर घिसें, दांत चमकदार बनते हैं। पपीते के छिलके को धूप में सुखाकर बारीक पीसकर ग्लिसरीन के साथ मिलाकर पेस्ट बना लें और चेहरे पर लगाएं। इससे चेहरे के दाग धब्बे, किल मुहासे दूर होती हैं। ये बहुत ही इफेक्टिव है, ऐसा जरूर करके देखना। लौकी के छिलके को बारीक पीसकर पानी के साथ पीने से दस्त में फायदा होता है। अगर परिवार में किसी को भी दस्त लग रही हो तो लौकी के छिलके को इस तरह बारीक पीस लीजिएगा और पानी के साथ उसे पिला दीजिए, तुरंत आराम मिलेगा। बादाम के छिलके और बबूल की फलियों के छिलके और बीज को जलाकर पीसकर थोड़ा नमक डालकर मंजन करें। इससे दांतों के दर्द दूर होते हैं, मसूड़े हेल्दी होते हैं और दांत मजबूत बनता है। अनार के छिलके को छांव में सुखाकर बारीक पीसकर उसमें दही मिलाकर गाढ़ा पेस्ट बना लें और सिर पर बालों के स्कैल्प में लगा लें। इससे बाल मुलायम होते हैं और झड़ने की समस्या खत्म हो जाती है। इससे नए बाल आते हैं। जिन्हें बवासीर की शिकायत है उन्हें अनार के छिलके को छांव में सुखाकर उसमें एक भाग गुड़ को कूटकर बारीक बारीक गोलियां बना लें और कुछ दिनों तक सुबह सेवन करें। बवासीर से जल्दी आराम मिलता है। संतरे के छिलके को दूध में पीसकर छान लें। इसे कच्चे दूध और हल्दी में मिलाकर चेहरे पर लगाएं। इससे चेहरे के कील मुहासे, दाग धब्बे, पिगमेंटेशन दूर होता है और स्किन में अलग ही चमक दिखती है। इसके अलावा दोस्तों, दाद, एक्जिमा की शिकायत होने पर तरबूज के छिलकों को सुखाकर जलाकर राख बना लें, फिर उस राख को सरसों के तेल में मिलाकर लगा लें। इससे दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा जड़ से खत्म हो जाएगी। जिन महिलाओं को ज़्यादा मासिक स्राव होता है वे अनार के सूखे छिलके को पीसकर एक चम्मच पानी के साथ लें। इससे रक्त स्राव कम होगा और राहत मिलेगी। तोरई का जो दोस्तों ताज़ा छिलका होता है उस छिलके से चेहरे पर मसाज करने से स्किन साफ होती है और स्किन ग्लो करता है। इसके अलावा अनार के छिलके को मुंह में रखकर चूसने से खांसी कम होता है।
आलू के छिलके मुंह पर रगड़ने से चेहरे पर झुर्रियां नहीं पड़ती। दोस्तों, खरबूजे को छिलका समेत खाने से कब्ज दूर होती है। वहीं खीरे के छिलके से कीट और झिंगुर भागते हैं। तोरी और घिया के छिलके की सब्जी पेट के रोगों में फायदा पहुंचाती है। दोस्तों, करेला जितना गुणकारी होता है उसके छिलके भी उतने ही फायदेमंद होते हैं। करेले के छिलके को अलमारी में रखने से कीट भागते हैं। टमाटर और चुकंदर के छिलके को चेहरे पर लगाने से चेहरे की चमक बढ़ती है और होंठों की लालिमा बढ़ती है। कच्चे केले के छिलकों से चटपटी सब्जी बनती है। मटर के मुलायम छिलकों की भी स्वादिष्ट सब्जी बनती है। पपीते के छिलके स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। त्वचा पर लगाने से ड्राई स्किन की प्रॉब्लम दूर होती है। इसे एड़ियों पर लगाने से एड़ियां मुलायम हो जाती है। चोट लगने पर केले के छिलके को रगड़ने से खून का बहना रुक जाता है। इसके अलावा भी सब्जियों के छिलकों के बहुत से फायदे हैं दोस्तों। तो अगली वीडियो में बाकी जानकारी दूंगा। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।